किसानों की आई दोगुनी करने का आजाजी के 75 साल हो किसानों की आई दोगुनी करने का सपना देखा आत्म निर्भर सिर्फ एक शब्द नहीं ये हमारे प्रधान मंतरी श्री नरेंद्र मोदी जी का देश और देश वासियों के हित में एक बहुत बड़ा लक्ष है आत्म निर्भर भारत के तहट आत्म निर्भर कृशी एक महत्वप्रून हिस्सा है इसलिए किसानों की आय बढ़ाने के लिए भारत सरकार ने Agriculture Infrastructure Fund योजना शुरू की है योजना के अंतरगत चार सालों के लिए एक लाख करोड रुपे की व्यवस्था की गई है 2020 से 21 में 10,000 करोड और आने वाले वर्षों में 30,000 करोड रुपे वित्रित किये जाएंगे साथ ही साथ वर्षों के लिए 2 करोड रुपे तक के रिन पर 3% ब्याज सबसेडी की सुविधा दी है इस योजना पर सभी बैंक्स M.O.E.U. साइन करके योजना से जुड़ चुके है रिन देने वाले इन बैंकों के लिए क्रेडिट गैरंटी सुविधा का प्रावधान भी किया गया है इस योजना के तहट पोस्ट हार्विस्ट मैनेजमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर के जरिए किसान भाईयों को उत्पादों को सही दाम पर बेचने की आजादी और आयका स्थिर साधन मिलेगा जिससे उनके आमदनी में बढ़ोतरी होगी इस योजना के तहट नाबाड दो हजार बीस इकीस के दोरान पांच हजार करोड रुपए के रियायती रिन देगा केंद्र शासन द्वारा दिये जाने वाली ब्याज सप्चड़ी तथा नाबाड द्वारा दिये जाने वाले रियायती रिन के फल स्वरूप पुरात्मी क्रिशी रिन समितियों अर्थात पैक्स को केवल एक प्रतिशत ब्याज दर पर रिन उपलब्द होगा इस योजना को मन्जूरी 8 जुलाई 2020 को दी गई थी एक महिने के भीतर ही नाबाड ने 2280 से अधिक क्रिशी संस्थाओं के बीच लगभग 1000 करोड रुपए की रिन व्यवस्था की है भारत सरकार की ये योजना जहां किसानों को आत्म निर्भर बनाएगी वहीं उनकी आय दोगुनी और खुशिया चोगुनी करने में भी मदद करेगी आत्म निर्भर भारत सशक्त भारत